नमस्कार अब देख रहे हैं Daily Wars India कभी-कभी जिन्दगी में कुछ ऐसे मौके आते हैं जिनसे किसी इंसान की किस्मत रातो रात बदल जाती है ऐसा ही कुछ हुआ है Indian Idol Season 11 की विनर Sunny Hindustani के साथ शो को जीतने के बाद Sunny की जिन्दगी पूरी तरह बदल चुकी है और जो Sunny कभी जूते पॉलिश करके अपना गुजारा करते थे आज वो देश-विदेश में एक के बाद एक musical शो कर रहे हैं जिनकी माँ पैसो के लिए गुबारे बेचा करती थी आज वही एक बड़े star बन चुके हैं हाला कि Sunny आज जिस मुकाम पर है उसके लिए उन्होंने कड़ी मेहनत की है लेकिन अब हाल ही में Sunny को लेकर जो अपडेट सामने आई है उसको जान कर हर कोई हैरान है Sunny ने अपनी गल्फरेंड के साथ एक फोटो शेर कर अपने relationship का खुलासा किया है Sunny ने हाल ही में Instagram पर अपनी गल्फरेंड ड्रामडी की फोटो शेर की है फोटो में Sunny गल्फरेंड के माथे पर किस कर रहे हैं दोनों की जोड़ी काफी खुब सूरत लग रही है इस फोटो के साथ उन्होंने लिखा है हमेशा तुम्हारे साथ मेरा सच्चा प्यार रैमडी ने आगे लिखा है कि सबसे खुबसूरत लंभा जब यूनिवर्स भी रुख गया अपनी लाइफ में मैंने जो कुछ भी बुरा देखा वो सब भूल गई आपको बता दे कि Sunny की गल्फरेंड रैमडी एक लेखक और चुतरकार है और वो नीदरलेंड की रहने वाली है अभी उनके इंस्टाग्राम पर 14,000 से जादा फॉलोवर्स है ये पहली बार नहीं है जब उन्होंने Sunny के साथ अपनी भावनाओं को जाहिर किया है इससे पहले भी वो कई मौकों पर Sunny की तस्वीर के साथ इसी तरह के रोमैंटिक पोस्ट शेयर कर चुकी है इसी के साथ वो अकसर अपनी खूपसूरत तस्वीरे भी पोस्ट करती रहती है फिलहाल इंडियन आइडल के विनर Sunny हिंदुसानी के विदेशों में बैक टो बैक शोस चल रहे हैं Sunny का पहला शो लंडन में हुआ जो काफी शानदार रहा इस शो की फोटो पोस्ट करते हुए उन्होंने लिखा कि लंडन के इंडिगो हॉल में एक्स्क्लूसिव फर्स शो इस शो में हजारों भार्ट्य मौझूद थे साथ ही कई विदेशी हस्तियों ने भी उनकी आवास की जादू को सुना इसी इवेंट के दौरान सनी को सपोर्ट करने रैमडी भी उनके साथ नज़र आई लाइफ शो में सनी के गाने के बाद दोनों एक दूसरे को हग करते हुए भी नज़र आए इतना ही नहीं सनी अपनी गर्फरेंट को देर रात कॉफी और पिज़ा डेट पर भी लेकर गए जहां दोनों ने साथ में काफी अच्छा वक्त बिताया वहीं बात करें इंडियन आइडल के बारवे सीजन की जिसका जल्द ही फिनाले होने वाला है थाला कि यह सीजन बहुत जादा विवादों में रहा कॉरोना के चलते इंडियन आइडल के बारवे सीजन की शूटिंग खत्म हो गई थी लेकिन अब पूरी टीम वापस मुंबई लोट आई है साथ ही शो के फिनाले की भी तैयारी चल रही है इस बीच शो के मेकर्स ने सभी बचे हुए कंटेस्टेंट को घर भेज दिया है ताकि वो सभी जनता के बीच जाकर उनसे वोट देने की अपील कर सके यह थी आज की हमारी स्टोरी आपको कैसी लगी हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताईएगा कैस से पहले बेल आइकन दबाकर हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए